Hey everyone, कैसे बच्चों? I hope everyone is doing great and everyone is fine बच्चों। एंड आपकी यूनिट टेस्ट की तैयारी अच्छी चल रही है बच्चों। यूनिट टेस्ट के लिए जो जरूरी होने वाले चैप्टर्स जो है अलजेब्रा के दो चैप्टर्स और ज्योमेट्री के दो चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने वो सब नहीं देखे तो जाकर देख लेना बच्चा। अलजेब्रा का linear equation in two variables and quadratic equation upload हो चुका है। At the same time geometry का पाइथागोरस थियरम और सिमिलैरिटी भी अपलोड हो चुका है। तो अभी आप लोग का यूनिट टेस्ट होने के बाद क्या, तो सेमेस्टर के लिए आपको तैयारियां करनी होगी। तो सेमेस्टर में जो जरूरत होने वाले चैप्टर्स है उसमें से एक चैप्टर होगा बच्चा हमारा Arithmetic Progression. Arithmetic Progression आपके अलजेब्रा में थर्ड चैप्टर आपको मिलेगा। एंड बिलीव मी बच्चा, अलजेब्रा में one of the easiest chapter इसको कंसीडर किया जाता है। इसके वर्ड प्रॉब्लम्स भी बहुत सिंपल होते हैं एंड इसके सारे क्वेश्चंस भी बहुत सिंपल होते हैं, प्रोवाइडेड आपको इसका फंडामेंटल और इसका बेसिक्स आ जाए। तो बच्चों ये वाला चैप्टर आप पहली बार पढ़ रहे हो, इसलिए इसका स्टार्टिंग बेसिक फंडामेंटल समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं बच्चों इसका फंडामेंटल्स। बच्चों एट द सेम टाइम आप लोग इलेवेंथ स्टैंडर्ड में मैथ्स लोगे तो उसमें आपको Arithmetic Progression फिर से आने वाला है, रिटर्न होने वाला है along with the geometric and harmonic progression. तो आपका बेसिक इस साल क्लियर होना काफी इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं बच्चा बिना कुछ देरी किए यहां पे Arithmetic Progression. तो बच्चों सबसे पहले Arithmetic Progression से पहले समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सीक्वेंस मतलब क्या होता है। बिकॉज Arithmetic Progression एक सीक्वेंस है, तो सीक्वेंस का मतलब क्या होता है ये समझना काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पे ना बच्चों मैं यहां पे कुछ अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स दे रहा हूं आपको। फॉर एग्जाम्पल देखो, टू है, उसके बाद में फोर है, उसके बाद में सिक्स है एंड उसके बाद में एट है। तो उसके बाद मैंने यहां पे डॉट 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 डाल दिया। बच्चों अगर मैंने आपको पूछा कि एट के तुरंत बाद कौन सा नंबर आ जाएगा, क्या आप लोग इसको गेस कर पाओगे? The answer to this is हाँ, आप लोग गेस कर पाओगे बच्चों। आप लोगों ने तो अब तक गेस कर भी लिया होगा। इसके बाद का नंबर जो होगा वो होगा टेन। आपने कैसे एकदम अच्छी तरह से फटाफट से प्रेडिक्ट कर लिया एंड गेस भी कर लिया है ना बच्चों। तो ये अरेंजमेंट ऑफ नंबर में आपको गेस करना काफी आसान था। एक और से यहाँ पे लेते हैं बच्चों, ए वन है यहाँ पे, द फर्स्ट नंबर इज वन। उसके बाद में जो नेक्स्ट नंबर मैंने लिया है बच्चा वो है फोर। उसके बाद में जो नेक्स्ट नंबर लिया है वो है nine and then the number I took was sixteen and फिर मैंने यहां पे डॉट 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 किया बिकॉज ये नंबर का सीक्वेंस जो है, ये अरेंजमेंट है, ये जा रहा है आगे आगे। अगर मैंने आपसे पूछा वो डॉट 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 में क्या रिप्लेस कर सकते हैं आप लोग, वहां पे नेक्स्ट नंबर क्या आ जाएगा, तो आप लोगों ने अब तक उसको भी गेस कर ही लिया होगा, है ना बच्चों। कौन सा नंबर आ जाएगा? यस बच्चों, the next number over here will be twenty five. कैसे पता चला? अगर आप लोग देखोगे बच्चा, सबसे पहले वन जो था वो वन का स्क्वायर था, फोर जो था वो टू का स्क्वायर था, नाइन जो था वो थ्री का स्क्वायर था, सिक्सटीन जो था वो फोर का स्क्वायर था। तो जाहिर सी बात है नेक्स्ट नंबर जो होगा वो फाइव का स्क्वायर होगा। These are all the squares of the natural number. तो ये वाला गेस करना भी काफी आसान था।
एक और लेता हूं बच्चों यहाँ पे अरेंजमेंट ऑफ नंबर 1, 3, 9, 27, उसके बाद में डॉट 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 आ चुका है। आप लोग यहाँ पे भी कुछ जरा सोचो बच्चों, यहाँ पे जरा गेस वर्क करने से पहले, प्रेडिक्ट करने से पहले जरा सोचो, यहाँ पे भी आप लोग गेस कर सकते हो कि नहीं। यस बच्चों, हम लोग कर सकते हैं। जरा अगर आप लोग देखोगे ना तो आपका जो नेक्स्ट नंबर है ना वो प्रीवियस नंबर का 3 टाइम्स है। देखा बच्चों आप लोगों ने, 1 3 जार 3 होता है, 3 3 जार 9 होता है, 9 3 जार 27 होता है। तो जाहिर सी बात है बच्चा, नेक्स्ट नंबर जो गेस करना होगा वो आपका 27 को 3 से मल्टीप्लाई करने पर मिलेगा, which will definitely be 81 and so on. तो बच्चों आप लोगों ने एक बात देखा यहाँ पे, ये सारे जो अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स मैंने यहाँ पे कंसीडर किए थे वो ना बच्चा यहाँ पे कुछ ना कुछ तो एक डेफिनेट पैटर्न को फॉलो कर रहे थे। एक अच्छा खासा पैटर्न था, एक अच्छा खासा स्मूथ फ्लो था, एंड वो फ्लो हम लोग को पता चला, पैटर्न क्या हम लोग को पता चला, नेक्स्ट नंबर जानना काफी आसान था, है कि नहीं बच्चा? तो ऐसे अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स जो एक डेफिनेट पैटर्न को फॉलो करता है, एक स्मूथ पैटर्न को फॉलो करता है, ऐसे टाइप ऑफ नंबर्स को हम बोलते हैं बच्चा sequence, and it is as simple as that. तो बच्चों I hope सब लोग को सीक्वेंस का मतलब समझ में आया। इसका डेफिनेशन एग्जाम में नहीं आने वाला है, इनफैक्ट सीक्वेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस भी अभी निकाल दिए गए हैं, तो आप लोग को नहीं रहने वाला है, don't worry about it. Just because Arithmetic Progression क्या होता है हम लोग को समझना है, तो सीक्वेंस के बारे में एक बार बता दिया, सबको समझ में आया। चलो, हमारा चैप्टर का नाम जो है वो है Arithmetic Progression. तो Arithmetic Progression समझना उल्टा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Let's try to understand what do you mean by Arithmetic Progression. पहले डेफिनेशन लिखता हूं, नहीं समझा तो कोई बात नहीं। An Arithmetic Progression is a sequence in which the difference between any two consecutive terms is constant. यहाँ पे जो main main important important words है मैंने उसको हाईलाइट किया है बच्चा, because वही सारे काफी इंपॉर्टेंट है। समझने की कोशिश करते हैं बच्चों। यहाँ पे उन्होंने लिखा है Arithmetic Progression is a sequence. Okay, ये सीक्वेंस की बात कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे सीक्वेंस होना चाहिए। मैंने यहाँ पे पिछले एग्जाम्पल में जो दिए थे, whatever the examples I took, वही एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ले लिया। 2 4 6 8 1 4 9 16 1 3 9 27, ये सारे सीक्वेंसेस थे। बट बच्चों ये सारे सीक्वेंसेस तो थे, बट इनमें से कौन सा Arithmetic Progression है एंड कौन सा नहीं है, ये आज हम लोग चेक करेंगे। An Arithmetic Progression is a sequence in which the difference between any two consecutive terms. Consecutive का मतलब होता है बच्चा कोई भी दो आजू-बाजू वाले नंबर ही लेने का। एक नंबर इधर का लिया, एक नंबर काफी दूर का लिया, ऐसा नहीं चलेगा। आजू बाजू वाला मतलब 2 एंड 4 यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव है, 4 एंड 6 यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव है, 6 एंड 8 यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव है, 2 एंड 6 को कॉन्जिक्यूटिव नहीं माना जा सकता because वो आजू बाजू में नहीं है, इसको कॉन्जिक्यूटिव बोलते हैं। तो एनी टू कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स लेने का एंड उसका डिफरेंस निकालने का।
जैसे बच्चों टू फोर सिक्स एट में मैंने डिफरेंस निकालने की कोशिश की। बच्चों डिफरेंस निकालते वक्त हमेशा याद रखें, आप लोग first term minus second term नहीं करोगे, आप second term minus the first term करोगे। हमेशा एक term minus the previous term करना है, आप लोग को सब्ट्रैक्शन पीछे करना है। Is that clear? तो सबसे पहले मुझे बताओ बच्चों, आप लोग जरा देखो फर्स्ट वाला सीक्वेंस को देखो, तो वो सीक्वेंस में अगर मैंने आपको बोला कोई भी दो आजू बाजू वाला टर्म लो, जैसे फोर एंड टू ले लिया, फोर एंड टू का डिफरेंस निकालो बच्चों, कितना मिलता है? टू मिलता है। फिर मैंने और आजू बाजू वाला लिया six and four, six and four का डिफरेंस कितना मिलता है? फिर से टू मिलता है। फिर मैंने एट एंड सिक्स लिया, एट एंड सिक्स का डिफरेंस कितना मिल रहा है? फिर से टू मिल रहा है। तो मुझे बताओ बच्चों, एनी टू कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का जब मैंने डिफरेंस निकाला तो मुझे सब जगह पे टू ही मिला, मतलब हर जगह पे मुझे कांस्टेंट ही मिला कि नहीं? तो मुझे बताओ सामने दिया हुआ सीक्वेंस जो सीक्वेंस नंबर वन है, पहला एग्जांपल, क्या वो एक Arithmetic Progression है क्या? यस बच्चों, वो एक Arithmetic Progression है। आई होप बच्चों आपको Arithmetic Progression क्या है समझ में आया। बच्चों जरा दूसरा वाला एग्जांपल और तीसरा वाला एग्जांपल देखना, भले ही वो सीक्वेंस थे बट क्या वो Arithmetic Progression है क्या, ये चेक करने के लिए डिफरेंस निकालने की कोशिश करना। पहला डिफरेंस है फोर माइनस वन, थ्री हो जाएगा। दूसरा डिफरेंस है नाइन माइनस फोर, फाइव हो गया। अचानक से बदल गया, थ्री था पहले, बाद में फाइव हो गया, कांस्टेंट नहीं है। तो क्या ये सीक्वेंस Arithmetic Progression होगा? नहीं होगा बच्चों। Very simple thing to understand. Similarly third वाला देखो बच्चों, थ्री माइनस वन होता है टू, नाइन माइनस थ्री होता है सिक्स। इधर ही पता चल गया कि तुम्हारे difference between any two consecutive terms constant नहीं है, तो ये वाला भी Arithmetic Progression नहीं है। तो सबको समझ में आया बच्चा सीक्वेंस क्या होता है एंड Arithmetic Progression क्या होता है बच्चों। तो ये डेफिनेशन है, Arithmetic Progression is a sequence जहां पे दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का जब आप डिफरेंस लेते हो तो वो कांस्टेंट होना चाहिए। It is as simple as that. चलो इतना समझ में आ गया सब लोग को। टर्मिनोलॉजी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बच्चों जानते हैं यहाँ पे टर्मिनोलॉजी। यहाँ पे two comma four comma six comma eight comma dot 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 लिखा है। सबसे पहले अपने आप को पूछो, क्या ये सामने दिया हुआ सीक्वेंस Arithmetic Progression है क्या? हाँ बच्चों, ये Arithmetic Progression है। अभी Arithmetic Progression में आप अरेंजमेंट ऑफ नंबर देख सकते हो, तो सारे नंबर्स आपको दिख रहे होंगे टू फोर सिक्स एट, आगे जाकर टेन ट्वेल्व एंड मेनी मोर। आज से ना बच्चों ये सारे नंबर्स को आप नंबर्स नहीं बोलोगे, इसको क्या बोला जाएगा बच्चा? Here two four six and eight and so on and so on and so on, इनको हम बोलेंगे बच्चा टर्म्स ऑफ द एपी। क्या बोला जाएगा बच्चा इसको? इसको बोला जाएगा टर्म्स ऑफ द एपी। मतलब टू क्या है? टर्म है। फोर क्या है? टर्म है। सिक्स एंड एट क्या है? टर्म्स है। Is that clear? And बच्चा हम लोग टर्म्स लिख नहीं पाते, बार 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 टर्म्स लिखने को जमता नहीं है, इसलिए हम लोग क्या करने वाले हैं बच्चों, टर्म्स को हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा नाम दे देंगे, that will be just a Simple small T. Is that clear बच्चा? टर्म को हम लोग कैसे डिनोट करेंगे? बाय सिंपल स्मॉल टी, छोटा सा टी, स्मॉल, कैपिटल में नहीं, स्मॉल में। ओके बच्चा, बट मुझे बताओ बच्चों, यहाँ पे 2 भी टर्म है, 4 भी टर्म है, 6 भी टर्म है, 8 भी टर्म है, टी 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 तो नहीं लिख सकते सब लोग को। तो यहाँ पे जिस हिसाब से उनका पोजीशन है उस हिसाब से बच्चों वहां पे हम लोग नंबरिंग करेंगे। इज दैट क्लियर? मतलब हम लोग यहाँ पे 2 को कैसे लिखेंगे बच्चा? टी वन करके लिखेंगे, बिकॉज वो सबसे पहले आया। तो टर्म नंबर 1 इज 2, तो T one is equal to 2, also called as the first term of an AP. यहाँ पे सेकंड टर्म कौन सा है बच्चा? 4 है, तो T two is equal to 4 हो जाएगा, इसको हम बोलते हैं सेकेंड टर्म। फिर थर्ड टर्म आ जाएगा टी थ्री बच्चों, T three is equal to 6, T four is equal to 8 and so on and so on and so on. तो बच्चों आपको समझ में आ गया ना? अगर मैंने आपसे पूछा टेंथ टर्म मतलब क्या, तो वो हो जाएगा टी टेन। अगर मैंने बोला फिफ्टियथ टर्म मतलब क्या, तो वो हो जाएगा T fifty and so on. समझ में आ रहा है बच्चों यहां तक? I hope everyone has understood, a very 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 easy thing to understand. समझा गाइस? चलो अभी ना हम लोग क्या करते हैं मालूम है बच्चों, आज हम लोग ना कुछ ज्यादा एकदम भी ज्यादा एडवांस वाला क्वेश्चन नहीं करते। आज हम लोग टेक्स्ट बुक में छोटे मोटे क्वेश्चंस जो है वो पहला खत्म करने की कोशिश करते हैं। थोड़े ज्यादा है, आप लोग मैनेज कर पाओगे। Let's try to do it. Practice set 3.1 में क्वेश्चन नंबर 1 है, which of the following sequences are AP. सामने दिए हुए सीक्वेंसेस में से कौन सा एपी है एंड कौन सा नहीं है, एंड अगर वो एपी है, if they are AP, then उनका कॉमन डिफरेंस निकालो। दिखाता हूं बच्चों कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले आपका क्वेश्चन है बच्चा 2, 4, 6, 8। आप सबसे पहले ना बच्चों टर्म्स को डिफाइन करोगे, ये करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सॉल्यूशन में आ जाएगा बच्चा let T one is equal to 2, T two is equal to 4, T three is equal to 6 and T four is equal to 8। काफी है, उतना दिया है उतना ही लिखेंगे। अब ना बच्चों हम लोग difference between any two consecutive terms निकालेंगे। तो difference between any two consecutive terms मतलब कौन सा हो जाएगा बच्चा? मैंने आपको बताया था डिफरेंस ऐसे नहीं लिया जाता है, डिफरेंस उल्टा लिया जाता है। तो T one minus T two नहीं करोगे आप लोग, आप करोगे T two minus T one. Clear है बच्चा? चलो T two minus T one कितना हो जाएगा? That will become 4 minus 2 and 4 minus 2 होता है 2। बट आप सिर्फ एक ही कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस निकाल के नहीं रुक सकते, आपको एटलीस्ट 2-3 तो करना चाहिए। चलो T two minus T one निकालने के बाद कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स कौन सा? T three minus T two. T three minus T two कितना हो जाएगा? That will become 6 minus 4 and 6 minus 4 होता है फिर से 2। बट रुकना मत, एक और बाकी है वो भी कंप्लीट कर लो। T four minus T three भी निकाल लेना बच्चा, एंड काफी है इतना। T four minus T three will become 8 minus 6 and what is 8 minus 6 बच्चों? अगेन 2। जरा चेक करो बच्चों यहाँ पे डिफरेंस बिटवीन कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स जो मैंने निकाला, क्या मुझे सब जगह पे सेम कांस्टेंट आंसर मिला?
हाँ बच्चों, एंड जब सेम कांस्टेंट आंसर मिलता है तो क्या मैं इसको Arithmetic Progression बोल सकता हूं? यस बच्चों। सो यहां पे लिखूंगा in this sequence the difference between any two consecutive terms is constant. तो क्या ये सामने दिया हुआ जो सीक्वेंस है वो Arithmetic Progression बन जाएगा? हाँ। एंड उन्होंने लिखा है बच्चा अगर वो Arithmetic Progression बनता है तो उनका कॉमन डिफरेंस भी निकालो। कॉमन डिफरेंस आप लोग देख सकते हो बच्चों, हर जगह पे आपको डिफरेंस क्या मिला? 2 मिला ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चा therefore the given sequence is an Arithmetic Progression जो कि एपी है, and the common difference over here is 2 and it is as simple as that for 1 mark. बच्चों एग्जाम में Arithmetic Progression को आप शॉर्टकट में एपी लिख सकते हैं, इट्स कंप्लीटली फाइन बच्चों, आपको बार-बार Arithmetic Progression लिखने की कोई जरूरत नहीं है, इट्स कंप्लीटली फाइन, मार्क्स मिल जाएगा। Next question for all of you guys, it's the same thing. आप लोग चाहो तो वीडियो को पॉज करके ट्राई कर सकते हो। सेम क्वेश्चन है बच्चा, क्वेश्चन नंबर 2, बट ये थोड़ा सा फ्रैक्शन में है। 2 5 upon 2 3 7 upon 2 dot dot dot. Let T one is equal to 2, T2 is equal to 5 upon 2, T3 is equal to 3 and T4 is equal to 7 upon 2. अब आप लोग को यहाँ पे डिफरेंस निकालना है। सबसे पहले डिफरेंस निकालेंगे T2 minus T1 का। T2 minus T1 क्या हो जाएगा बच्चों? It will become 5 upon 2 minus 2. अब 5 upon 2 minus 2 कितना होता है बच्चों? प्लीज आप लोग को पता है this actually becomes a cross multiplication, the LCM method. तो आपको पता है बच्चा वो 2 2 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। It will become 5 minus 2 2 जार होता है 4 डिवाइडेड बाय नीचे डिनोमिनेटर आ जाएगा 2। 5 माइनस 4 होता है 1 बच्चों, the answer will be 1 upon 2। ये मेरा है पहले 2 कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस। दूसरा कौन सा करेंगे? T3 minus T2। बच्चों T3 minus T2 कितना होता है? T3 तो 3 है एंड T2 तो 5 अपॉन 2 है, तो 3 माइनस 5 अपॉन 2 करना पड़ेगा। यहां पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ऐसा जाएगा बच्चों, तो 3 2 जार होता है बच्चा 6 माइनस 5 डिवाइडेड बाय 2। 6 माइनस 5 होता है बच्चों 1, तो यहां पे आंसर मिलेगा 1 upon 2, as simple as that. Okay, और एक करेंगे T4 minus T3, काफी सिंपल कॉन्सेप्ट है बच्चों। तो T4 minus T3 हो जाएगा 7 अपॉन 2 माइनस 3, फिर से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ऐसे होगा, it will become 7 minus 3 2 jar होता है 6 डिवाइडेड बाय 2, 7 माइनस 6 होता है अगेन 1 डिवाइडेड बाय 2। चेक करो बच्चों यहाँ पे difference between consecutive terms constant है या नहीं है? हाँ बच्चों यहाँ पे कांस्टेंट है, एंड अगर वो कांस्टेंट है तो ये Arithmetic Progression बनेगा। हाँ, अगर Arithmetic Progression बनेगा तो कॉमन डिफरेंस कितने का है? 1 अपॉन 2 का। वेरी गुड बच्चा, therefore the given sequence is an Arithmetic Progression and the common difference over here is 1 upon 2 and it was as simple as that. कितना इजी क्वेश्चन है ना बच्चों, एक मार्क के लिए थोड़ा लेंथी जरूर है बट आप लोग मैनेज कर पाओगे। Practice Set 3.1 का same to same question number 1 का क्वेश्चन नंबर 3 ले रहा हूं, सब क्वेश्चन। यहां पे बच्चों minus ten minus six minus two two लिया है। अब बच्चों ये वाला क्वेश्चन मैंने जानबूझकर लिया। ये क्वेश्चन दिखने में कितना आसान लगता है ना, बड़े क्वेश्चन आसान भले ही है, आप लोग यहाँ पे सिली मिस्टेक सबसे ज्यादा करोगे, क्योंकि यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव नंबर्स का बहुत सारे क्वेश्चंस है, बहुत सारे नंबर्स है। अगर हम लोग देखेंगे बच्चा T1 is equal to minus ten है, T2 is equal to minus six है and T3 is equal to minus two है and T4 is equal to two है। तो सबसे पहले तो जाहिर सी बात है हम लोग T2 minus T1 निकालेंगे, अभी तो आपको पता चल चुका है। बट बच्चों इधर जरा ध्यान से देखना, बच्चे क्या करते हैं मालूम है, T2 minus T1, अभी T2 है माइनस सिक्स जो कि मैंने लिख भी लिया यहाँ पे minus six, minus T1 लिख लेते हैं माइनस टेन, मतलब माइनस सिक्स माइनस टेन लिखते हैं। नहीं बच्चों, T2 minus T1 हो रहा है तो T2 minus six है, फिर माइनस आ जाएगा, फिर T1 कितना है बच्चों, T1 10 है क्या, T1 minus ten है, that's why it will become minus of minus ten. यहां पे बच्चों दो माइनस कैसे आए, आई होप सब लोगों को पता चला। T2 minus T1 में माइनस ऑलरेडी था एंड T1 का भी माइनस जो है माइनस टेन वाला वो भी आ जाएगा। Is that clear? Don't make a mistake, silly mistake हो जाएगा। यहां पे ओपन द ब्रैकेट्स बच्चों, minus six minus of minus plus होता है, प्लस टेन हो जाएगा। माइनस सिक्स प्लस टेन तो सबको पता है बच्चों, it is going to be positive four, तो यहाँ पे फोर आ गया। Very simple thing to understand. उसके बाद में ना T3 minus T2 निकालने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे फिर से वही मिस्टेक मत दोहराना बच्चा। T3 minus T2, T3 है minus two, minus T2, T2 है माइनस सिक्स, तो माइनस ऑफ माइनस सिक्स हो जाएगा, which will give me the answer is minus two plus six बच्चों, एंड माइनस टू प्लस सिक्स कितना होता है, again the answer is positive four. Wow. उसके बाद last but not the least बच्चा T4 minus T3 भी करना बाकी है, तो T4 यहाँ पे कितना है बच्चों, T4 to है, फिर T3 आपका माइनस टू है, तो that will become minus of minus two, है ना बच्चा, दैट विल बिकम बच्चा two plus two and two plus two होता है फोर। तो आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पे difference between all the consecutive terms, कोई भी कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स लो यहाँ पे आपको डिफरेंस यहाँ पे कांस्टेंट मिल रहा है जो कि चार है। तो इसलिए मैं लिख सकता हूं बच्चा the given sequence is an AP with a common difference over here to be four and it is as simple as that. सारे क्वेश्चन बच्चों ऐसे ही है। Practice Set 3.1 का क्वेश्चन नंबर वन भी लिया है मैंने यहाँ पे, सेम टू सेम, बट थोड़ा सा ना बच्चा अगर आप लोग ने देखा स्टार्टिंग के तीन क्वेश्चन जो मैंने लिए उसमें सारे के सारे एपी आ रहे थे, तो ऐसा भी तो क्वेश्चन होना चाहिए ना जहां पे डिफरेंस कांस्टेंट ना हो, तो मैंने ये वाला क्वेश्चन ले लिया। आपके टेक्स्ट बुक में ना बच्चा यहाँ पे जरा क्वेश्चन जरा देखना 0.3, 0.33 के बाद में उन्होंने वहां पे वो डेसिमल वाला पार्ट देखो बच्चा उधर गलत हो गया उनका, तो 0.0333 ऐसा कुछ तो आया है, तो मैंने उसको रेक्टिफाई कर लिया, मैंने 0.333 कर लिया। ओके बच्चों, चलो यहाँ पे let T1 is equal to 0.3, T2 is equal to 0.33 and T3 is equal to 0.333। सबसे पहले निकालेंगे T2 minus T1, तो T2 minus T1 होगा बच्चा 0.33 माइनस 0.3। बच्चों आई होप सब लोग को डेसिमल को सॉल्व करना आता है, आप लोगों ने सब्ट्रैक्शन ऑफ डेसिमल सीखा है बच्चा, आप लोग को पता है डेसिमल के नीचे ही डेसिमल आता है। अगर आप लोग चेक करोगे बच्चों तो 0.33 में से 0.3 जाता है तो बचता है 0.03। Is that clear to every student बच्चों? ये वाला ट्राई करना। उसके बाद में मुझे यहाँ पे T3 माइनस T2 निकालने की कोशिश करूंगा। T3 है मेरा 0.333 माइनस T2 है मेरा 0.33। पता है ना बच्चा, 0.33 मतलब 0.330 होता है, तो 333 मतलब 333 में से 330 को निकालो, बचता है सिर्फ लास्ट में 3, इसलिए 0.003 मिलेगा यहाँ पे। इसके आगे और कोई नंबर हमें दिया नहीं है तो हम लोग को इधर ही रोकना पड़ेगा। जरा चेक करो बच्चों, यहाँ पे difference between the consecutive terms constant है क्या? नहीं है बच्चों। पहले में मुझे 0.03 मिला, दूसरे में 0.03 मिला, 003 मिला, आई एम सो सॉरी। तो यहां पे आप लोग देख सकते हो in this sequence difference between any two consecutive terms constant नहीं है, इसीलिए the given sequence is not at all an arithmetic progression. इसलिए डिफरेंस निकालने का तो सवाल ही नहीं उठता, यहां पे कॉमन डिफरेंस नहीं आएगा। A very simple question to understand. समझा बच्चों सब लोग को? इजी था। चलो एक और लेते हैं बच्चा, Practice Set 3.1 का क्वेश्चन नंबर 1। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 है बच्चा। ये क्वेश्चन लेना तो बहुत बनता ही है, ये क्वेश्चन लेना ही चाहिए बच्चों, बिकॉज ये क्वेश्चन में सबसे ज्यादा मिस्टेक्स आप लोग के होते हैं। Let's try to see over here आप लोग क्या मिस्टेक करते हो। यहाँ पे देखो बच्चों, T1 is equal to 3 मिला, T2 is equal to 3 plus root two मिला, T3 is equal to 3 plus two root two मिला and T4 is equal to 3 plus three root two मिला। आप लोग को यहाँ पे सबसे पहले T2 माइनस T1 निकालना है। T2 माइनस T1 निकालते वक्त जरा ध्यान से, T2 आपका 3 प्लस रूट टू है माइनस आपका T1 यहाँ पे 3 है। अगर आप लोग देखोगे बच्चे यहाँ पे 3 plus root two minus three में 3 माइनस 3 कैंसिल हो जाएगा, आपके पास बचेगा सिर्फ रूट टू। वेरी सिंपल, ये तो सबको आता है। बट उसके बाद अगर हम लोग निकालेंगे T3 माइनस T2, इधर ना बच्चों थोड़ा सा आप लोग वो मिस्टेक करते हो जो आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में सीखा है बच्चों, सब्ट्रैक्शन ऑफ द पॉलिनोमियल्स। बच्चों T3 माइनस T2 अगर हम लोग यहां पे करेंगे तो T3 है 3 प्लस टू रूट टू माइनस T2 है बच्चा 3 प्लस रूट टू। तो आप लोग ने देखा बच्चा यहाँ पे मैंने क्या एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज किया, देखा नहीं देखा बच्चों? व्हेनेवर द सब्ट्रैक्शन हैपन्स मैं ब्रैकेट डालना कभी नहीं भूलता, क्योंकि ना बच्चों सबको पता है व्हेनेवर सब्ट्रैक्शन हैपन्स साइन अंदर का चेंज होता है ऑफ द सेकंड पॉलिनोमियल, है कि नहीं बच्चों? सीखा है ना बच्चों आप लोगों ने ये सारी चीजें, है कि नहीं? तो यहाँ पे देखो बच्चा 3 plus two root two as it is रहेगा। अगर मैंने ब्रैकेट को ओपन किया तो क्या हो जाएगा, it will become minus three minus root two. समझ में आया बच्चा आप लोग ने कैसे साइन को चेंज कर दिया, नेगेटिव चेंजेस द साइन, देखा? चलो ग्रेट। अगर आप लोग देखोगे बच्चों यहाँ पे तो 3 माइनस थ्री तो कैंसिल हो जाएगा, 3 और माइनस थ्री कैंसिल हो गया, बचा सिर्फ two root two minus root two. बच्चों two root two minus root two में root two root two cancel नहीं होता है, Two root two minus root two का मतलब होता है सिंपल लैंग्वेज में दो एप्पल माइनस एक एप्पल। अगर दो एप्पल में से एक एप्पल तुमने खा लिया, कितना एप्पल बचेगा? एक ही एप्पल बचेगा ना। टू रूट टू में से एक रूट टू गया तो कितना रूट टू बचेगा? एक ही रूट बचेगा, तो यहाँ पे रूट टू मिलेगा। अब very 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 simple question, ये सारे आप लोगों ने सर्ड्स में पढ़ा था नाइन्थ स्टैंडर्ड में। अच्छा, यहाँ पे हम लोग T four minus T three भी निकालने की कोशिश करते हैं। टी फोर है आपका three plus three root two minus आपका यहाँ पे टी थ्री है three plus two root two. Again bracket अगर ओपन करूंगा यहाँ पे तो three plus three root two हो जाएगा। फिर साइन देखो बच्चा, माइनस ऑफ थ्री हो जाएगा and minus of two root two हो जाएगा। Is that clear to every student बच्चा? साइन चेंज हो चुके हैं। थ्री माइनस थ्री फिर से cancel, three root two minus two root two मतलब थ्री एप्पल्स में से दो एप्पल खाली है, कितना एप्पल है? एक ही एप्पल, मतलब रूट टू बचेगा। वेरी सिंपल। चेक करो बच्चों, यहाँ पे difference between any two consecutive terms constant है क्या? हाँ बच्चों, in this sequence the difference between any two consecutive terms constant है, कांस्टेंट रहेगा एंड वो कितना है बच्चों वो भी लिखा है। Therefore the given sequence is arithmetic progression है बच्चों and the common difference over here is root two and it was as simple as that. कितना इजी था ना बच्चों, वेरी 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 इजी। चलो let's go for the next question guys over here. The next question is practice set 3.1 का, सेम टू सेम है बट थोड़ा सा अभी चेंज हो गया। Write an AP whose first term is A and the common difference is D in each of the following. अब थोड़ा कंफ्यूज मत होना बच्चों, यहाँ पे इन्होंने फर्स्ट टर्म को A बोला है एंड मैंने आपको जो सिखाया था ना फर्स्ट टर्म, उसको मैंने T1 करके नाम दिया था, आपको याद आ रहा होगा ना बच्चों? यस। तो फर्स्ट टर्म को A बोलने का या T1 बोलने का, ये वाला पार्ट है ना बच्चों, मैं आप लोग को अगले सेशन में अच्छी तरह से सिखा दूंगा। अभी फिलहाल उन्होंने हम लोग को लिख के ही दिया है ना फर्स्ट टर्म को A बोलने का है, फिलहाल हम लोग ऐसे भी समझते हैं। एक्चुअली फर्स्ट टर्म को दो दो नाम होते हैं, हम लोग वो नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। यहाँ पे ना बच्चा आपका फर्स्ट टर्म A है एंड आपका कॉमन डिफरेंस D है एंड आपको एक एपी खुद बनाने का है। कैसे बनाने का, लेट्स हैव अ लुक। सबसे पहले देखो बच्चों, A is equal to 10 दिया है, D is equal to 5 दिया है। बच्चों मैं आप लोग को बताना चाहता हूं इसको कैसे सॉल्व करना होता है। सबसे पहले जरा देखो बच्चों, A, A मतलब क्या बोला था उन्होंने ऊपर, A मतलब फर्स्ट टर्म था, मतलब A is equal to T1 बनेगा, फर्स्ट टर्म है एंड वो देके रखा है 10। उसके बाद अगर आप लोग देखोगे ना बच्चा, आपका Arithmetic Progression पांच पांच के डिफरेंस से जा रहा है। मतलब जाहिर सी बात है बच्चा, 5 का डिफरेंस हमें कब मिलता है, जब मेरा Arithmetic Progression पांच पांच से आगे बढ़ता है तो। मतलब इसका यह मतलब है कि अगर मुझे T2 चाहिए जो कि सेकेंड टर्म है, क्या मैं बोल सकता फर्स्ट टर्म के साथ जो मेरा था उसके साथ मैं कॉमन डिफरेंस को ऐड करूंगा। मतलब फर्स्ट टर्म मेरा 10 था तो कॉमन डिफरेंस 5 से ऐड करूंगा तो नेक्स्ट नंबर क्या मिलेगा मुझे, 15 मिलेगा। चेक करो बच्चों, 10 और 15, फर्स्ट टर्म 10 था एंड सेकंड टर्म 15 था, दोनों में कॉमन डिफरेंस 5 का आया कि नहीं?
है ना बच्चा? वेरी सिंपल। तो अगर आप लोग को दूसरा टर्म चाहिए रहता है तो पहले टर्म के साथ कॉमन डिफरेंस को ऐड करने का। वेरी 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 सिंपल। तो जरा सोचो बच्चों, अगर मुझे T3 चाहिए रहेगा तो मैं कॉमन डिफरेंस किसको ऐड करूंगा? प्रीवियस वाले टर्म के साथ, जो कि कौन था? T2 था। वेरी गुड बच्चा, यहाँ पे T2 प्लस D हो जाएगा। Very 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 simple. Clear है? आपका T2 कितना मिला था बच्चों? 15 मिला था, तो 15 प्लस 5 हो जाएगा, विच विल बिकम 20। ऐसे एक और निकाल के रखना बच्चा, T4 तक काफी है। तो T4 is equal to T3 plus D हो जाएगा यहाँ पे। तो T3 plus D, that will give me the answer as 20 plus 5 and that will give me the answer as 25. Clear है बच्चों? अभी ना Arithmetic Progression लिखते हैं बच्चों। Arithmetic Progression में फर्स्ट टर्म को भूलना मत। आपका फर्स्ट टर्म क्या है बच्चा? आपका फर्स्ट टर्म है 10, सेकेंड टर्म है 15, थर्ड टर्म है 20, फोर्थ टर्म है 25। बट क्या ये Arithmetic Progression रुक रहा है बच्चों? नहीं रुक रहा है, इसलिए लिखते वक्त ऐसे लिखोगे द AP is 10 comma 15 comma 20 comma 25 comma dot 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 timber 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 and so on. And इस हिसाब से आप लोग को एक मार्क का एक सिंपल सा क्वेश्चन मिल जाएगा। I hope everyone has understood, right ना गाइस? चलो दूसरा वाला क्वेश्चन लेते हैं Practice Set 3.1 का। Question number 2, same to same. यहां पे Arithmetic Progression में ए का वैल्यू देके रखा है माइनस सेवन, डी का वैल्यू देके रखा है हाफ। बच्चों इसका क्वेश्चन मैं एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पार्ट में कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। A is equal to minus seven है, बट ए का मतलब ही फर्स्ट टर्म होता है, तो फर्स्ट टर्म मतलब T1 हो जाएगा, तो T1 is equal to minus seven हो जाएगा। फर्स्ट टर्म मिल गया। सेकंड टर्म कैसे निकालने का मैंने आपको बता दिया बच्चा। सेकंड टर्म निकालने के लिए फर्स्ट टर्म को कॉमन डिफरेंस के साथ ऐड करने का। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट टर्म कितना था बच्चा? माइनस सेवन था, प्लस आपका कॉमन डिफरेंस था हाफ। बच्चों जरा ध्यान से सुनो बच्चों, क्या मैं लिख सकता हूं माइनस सेवन प्लस हाफ को मैं 0.5 लिख सकता हूं बच्चों? जरा सोचो, हाफ मतलब ही 0.5 होता है, बट ऐसा क्यों लिखा? ऐसा नहीं लिखा तो चलता क्या? The answer to this is चल जाता। आपके टेक्स्ट बुक के पीछे जो आंसर लिखे हैं वो सारे डेसिमल में लिखे हैं, इसलिए मैंने भी कन्वर्ट कर दिया। अगर आपको कन्वर्ट नहीं करना है इट्स कंप्लीटली फाइन बच्चों, बट जरा ध्यान से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना बच्चों। Minus seven plus zero point five, काफी सारे बच्चे बोलते हैं माइनस सेवन पॉइंट फाइव होता है, नहीं बच्चों, minus seven plus zero point five जब आप लोग करोगे, नेगेटिव में से पॉजिटिव कर रहे हो आप लोग, तो आपका थोड़ा सा कम हो जाएगा यहाँ पे, number will be minus six point five. Is that clear to every students बच्चों? समझ में आ गया? ओके, T3 निकालना है बच्चों, यहाँ पे आपको T3 is equal to T2 plus D हो जाएगा, प्रीवियस टर्म के साथ कॉमन डिफरेंस ऐड। तो आप लोग को पता है बच्चों यहाँ पे T2 कितना है, T2 is minus six point five plus half हो जाएगा क्योंकि डिफरेंस हाफ है, बट मैं हाफ को लिख सकता हूँ बच्चों 0.5, तो यहाँ पे 0.5 आ जाएगा। माइनस सिक्स पॉइंट फाइव के साथ 0.5 और ऐड करोगे तो वह माइनस सिक्स बन जाएगा। Very simple thing to understand. Next वाला है बच्चा T4, T4 is equal to T3 plus D हो जाएगा। T3 प्लस डी मतलब माइनस सिक्स प्लस हाफ हो जाएगा, सबको पता है half is equal to zero point five, तो minus six plus zero point five होता है बच्चा माइनस फाइव पॉइंट फाइव। काफी लिख लिया हम लोग ने, इतना काफी है। तो देयरफॉर द एपी यहाँ पे जो मिल रहा है मुझे that will be minus seven minus six point five Minus six, minus five point five, dot dot dot, टिम्ब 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 एंड सो ऑन। एंड यहाँ पे आपका फाइनली आंसर मिल चुका है। इजी है ना बच्चों, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है ना, ये बेसिक करना बच्चों दोनों। तो यहाँ पे Practice Set 3.1 का सेम टू सेम क्वेश्चन का सब क्वेश्चन नंबर 4 लिया है बच्चों। कुछ क्वेश्चन है ना मैंने नहीं लिए हैं, मुझे ऐसा लगता है कि वो सारे क्वेश्चंस आपको आ जाएंगे बिकॉज वो क्वेश्चंस बहुत सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 1 में भी मैंने कुछ क्वेश्चंस को छोड़े हैं, क्वेश्चन नंबर 2 में भी मैंने कुछ क्वेश्चंस छोड़े हैं तुम लोग के ऊपर, मुझे लगता है आप लोगों मैनेज कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा A is equal to minus one point two five, D is equal to 3। ये वाला पार्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। A मतलब फर्स्ट टर्म होता है बच्चा एंड फर्स्ट टर्म मतलब T1 होता है जो कि मेरा माइनस वन पॉइंट टू फाइव है। मेरा T2 यहाँ पे होगा बच्चा T1 plus D and T1 मतलब minus one point two five plus D मतलब 3 है बच्चा। Minus one point two five plus three करेंगे तो काफी सारे बच्चे इसको माइनस फोर पॉइंट टू फाइव लिखते हैं। माइनस वन पॉइंट टू फाइव नेगेटिव है, उससे 3 ज्यादा बढ़ेगा तो आपका आंसर कहां पे पहुंचेगा बच्चा, इट्स 3 माइनस वन पॉइंट टू फाइव, one point seven five बनेगा। Very simple thing to understand. उसके बाद सारी चीजें इजी है बच्चों। T three is equal to T two plus D होगा, T2 आपका 1.75 है, उसके साथ 3 को ऐड करना, आपको आसानी से आंसर मिलेगा 4.75। फिर आपको T4 निकालना है यहाँ पे, which is T3 plus D, previous term के साथ कॉमन डिफरेंस ऐड, आपको मिलेगा बच्चा 4.75 के साथ 3, which will give me the answer to be what बच्चों, वेरी इजी क्वेश्चन क्या है, यस बच्चा इसका आंसर रहेगा 7.75। तो फाइनल आंसर लिख सकते हो बच्चों, the given arithmetic progression will be minus one point two five, one point seven five, four point seven five, seven point seven five and going on continuously. Very easy right ना बच्चों, very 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 easy. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा Practice Set 3.1 का क्वेश्चन नंबर 3 है, find the first term and the common difference for each of the IP. In fact ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा इजी है। आपको सामने एक Arithmetic Progression दिया रहेगा, उसमें से आप लोगों को फर्स्ट टर्म निकालना है एंड कॉमन डिफरेंस निकालना है। अब ना बच्चों यहाँ पे देखो, आपको फर्स्ट टर्म निकालना है, फर्स्ट टर्म तो आपको सामने दिख रहा ही है बच्चों, फर्स्ट टर्म कौन सा है, 5 है, तो मैंने यहाँ पे लिखा A is equal to T one is equal to five, काम खत्म, मेरा पहला आंसर तो मिल भी गया। कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए आपको याद है बच्चों, हम लोग ने कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए T two minus T one, T three minus T two, T four minus T three ऐसे निकाला था। तब हम लोग ने इतना सारा क्यों निकाला था, बिकॉज तभी चेक करना था कि वो Arithmetic Progression है कि नहीं। तो चेक करने के लिए काफी सारी चीजें जरूरत पड़ती है। यहाँ पे क्वेश्चन में अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे लिखा है कि सामने दिया हुआ ऑलरेडी एपी है, तो आपको सारे चीजें चेक करने की जरूरत नहीं है। कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस निकालना, जो भी आंसर मिलेगा वो आपका कॉमन डिफरेंस होगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया मालूम है, अभी T2 देखो कितना है, मैंने T2 यहाँ पे 1 लिख लिया।
जिसकी जरूरत है। एंड मैंने ना डायरेक्टली कॉमन डिफरेंस निकाला, common difference is equal to T two minus T one, खत्म, सिंपल। आप चाहो तो T three minus T two भी करके आ सकते थे, क्या फर्क पड़ता है। T two minus T one यहाँ पे वन माइनस फाइव हो जाएगा एंड वन माइनस फाइव होता है माइनस फोर। मुझे कॉमन डिफरेंस मिल गया, मुझे फर्स्ट टर्म मिल गया, मैंने फाइनल आंसर लिख भी लिया। The first term A is five and the common difference D is minus four, as simple as that. चुटकी भर में क्वेश्चन खत्म है कि नहीं बच्चों। Next question for all of you guys is this one. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन है, अगेन फर्स्ट टर्म निकालना है एंड कॉमन डिफरेंस निकालना है। सबको पता है बच्चों यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है, A is equal to T one is equal to zero point six है एंड यहाँ पे कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए टी टू की जरूरत पड़ेगी जो कि जीरो पॉइंट नाइन है। Common difference is equal to T two minus T one, that will become zero point nine minus zero point six which gives me the answer है जीरो पॉइंट थ्री। तो आप लोग लिख सकते हो बच्चों the first term over here is 0.6 and the common difference is 0.3, as simple as that. एक और क्वेश्चन लेने की कोशिश करते हैं बच्चों, यहाँ पे काफी इजी है बच्चों, आप लोग तो इसको मैनेज कर पाओगे। Find the first term and the common difference बोला है बच्चों, यहाँ पे आपको first term and common difference निकालना है। तो one upon four, three upon four, five upon four and seven upon four है। Very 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 easier question बच्चा, यहाँ पे आप लोग इसको मैनेज कर पाओगे। यहाँ पे बच्चों हम लोग को A is equal to T one, मतलब फर्स्ट टर्म आपका वन अपॉन फोर है, वो तो आप लोग इजीली कर सकते हो। उसके बाद अगर टी टू की जरूरत पड़ेगी, टी टू यहाँ पे थ्री अपॉन फोर है, तो आप लोग निकाल सकते हो बच्चा D which is T two minus T one. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बच्चों टी टू आपका थ्री अपॉन फोर है एंड माइनस आपका टी वन जो है वो वन अपॉन फोर है। बच्चों थ्री अपॉन फोर और वन अपॉन फोर को सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या होता है, डिनोमिनेटर सेम होने की वजह से थ्री माइनस वन हो जाएगा, थ्री माइनस वन टू होता है, टू अपॉन फोर। काफी सारे बच्चे इसको टू अपॉन फोर लिखकर वहीं पे रुक जाते हैं, ये गलत है। टू अपॉन फोर निकालने के बाद उसको सिंप्लीफाई करो बच्चों, वन अपॉन टू करो and then you get the answer. And final answer लिख सकते हो बच्चा, the first term is A is one upon four and the common difference D is one upon two, as simple as that. Easy question था बच्चा, आई होप सब लोग को समझ में आ गया है। सारे क्वेश्चन बाकी के जो बच्चों मैंने छोड़े हैं अगर आप लोग को, मुझे लगता है आप लोग ये कर सकते हो। एंड बच्चों ये फंडामेंटल होने की वजह से इस पर्टिकुलर वीडियो को आप वन पॉइंट फाइव एक्स में भी देख सकते हो, आप लोग को बोर नहीं होगा। अच्छा, यहाँ पे कुछ एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है बच्चा Practice Set 3.2 के, तो वो भी लेने की कोशिश करते हैं। Write the correct number in the given boxes from the following AP 1 8 15 22। तो यहाँ पे बच्चों ए का वैल्यू पूछा है, ए मतलब फर्स्ट टर्म होता है जो कि 1 देगा। फिर इन्होंने टी वन का वैल्यू बोला, टी वन मतलब भी फर्स्ट टर्म होता है, यहाँ पे 1 हो जाएगा। बच्चा भावनाओं के साथ बहो मत, बहो मत है, यहाँ पे 1 आ जाएगा तो उसके बाद में 8 मत लिखना डायरेक्टली, जरा क्वेश्चन को ध्यान से देखना। टी टू बोला है बच्चा, यहाँ पे टी टू मतलब क्या हो जाएगा, टी टू यहाँ पे 8 हो जाएगा एंड टी थ्री यहाँ पे 15 हो जाएगा। काफी सारे बच्चे इधर ही मिस्टेक करते हैं, 1 8 15 22 लिख के आते हैं, जरा क्वेश्चन को ध्यान से देखो। T two minus T one बोला है बच्चा, T two minus T one मतलब एट माइनस वन हो जाएगा जो कि 7 देगा।
T three minus T two बोला है, टी थ्री फिफ्टीन है एंड टी टू आपका यहाँ पे एट है, फिफ्टीन माइनस एट फिर से सेवन देगा। एंड इन्होंने बोला है कॉमन डिफरेंस बोलो तो कॉमन डिफरेंस तो सेवन है, आपका क्वेश्चन खत्म हो गया। Very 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 easier question, right ना बच्चा। चलो एक और लेते हैं ऐसे टाइप का, सेम टू सेम। थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व बोला है, टी वन पूछा है, टी वन मतलब थ्री हो जाएगा, फर्स्ट टर्म है, टी टू मतलब सिक्स हो जाएगा, टी थ्री मतलब नाइन हो जाएगा एंड टी फोर मतलब ट्वेल्व हो जाएगा। T two minus T one बोला है मतलब सिक्स माइनस थ्री हो जाएगा, that will give me the answer as three. T three minus T two मतलब नाइन माइनस सिक्स हो जाएगा, that is equal to three. T four का जिक्र नहीं किया है, कॉमन डिफरेंस पूछा है फिर से, what is the common difference over here, the answer is three again, as simple as that. चलो एक और activity based question and then हमारा आज का सेशन खत्म। बच्चों यहाँ पे देखो, write the correct number in the given boxes from the following AP. Here T three is equal to, जरा देख सकते हो बच्चों आप लोगों ने टेक्स्ट बुक वालों ने क्या कर दिया यहाँ पे, रैंडमली अरेंज किया कुछ भी, तो आप लोग जरा ध्यान से देखना। टी थ्री पहले पूछा है, टी थ्री मतलब थर्ड टर्म, कौन सा दिख रहा है यहाँ पे third term minus thirteen. T two यहाँ पे कौन सा दिख रहा है माइनस एट, टी फोर कौन सा दिख रहा है माइनस एटीन एंड टी वन कौन सा दिख रहा है माइनस थ्री। ध्यान से करना बच्चा, ये वाला पार्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। T two minus T one बोला है बच्चों, टी टू तो माइनस एट है, माइनस टी वन कितना है, टी वन आपका माइनस थ्री है, उधर देखना बच्चा, आप लोग नहीं तो स्टार्टिंग टी थ्री देख लोगे, तो माइनस थ्री हो जाएगा बच्चों। इसके बाद डायरेक्टली बॉक्स किया है, आप लोग थोड़ा सॉल्व करना। Minus eight minus of minus three मतलब माइनस एट प्लस थ्री होता है, and minus eight plus three मतलब कितना होता है बच्चों, minus eight plus three minus five होता है। वेरी सिंपल। उसके बाद T three minus T two बोला है, टी थ्री यहाँ पे माइनस थर्टीन है, माइनस ऑफ टी टू कितना है बच्चा, माइनस एट है, minus thirteen minus of minus eight मतलब माइनस थर्टीन प्लस एट होता है। अगेन चेक करो बच्चों, माइनस थर्टीन प्लस एट होता है माइनस फाइव। आपको यहाँ पे डिफरेंस कॉमन मिला and that will be a final answer, minus five D के जगह पे आ जाएगा एंड बहुत ही सिंपल दो मार्क का क्वेश्चन यहाँ पे आपको आ चुका है and it was as simple as that. तो बच्चों आई होप आज आप लोग को Arithmetic Progression क्या होता है, सीक्वेंस क्या होता है, कॉमन डिफरेंस क्या होती है, और उसके बाद में फर्स्ट टर्म क्या होता है, उसको कैसे डिनोट किया जा सकता है एंड उससे रिलेटेड छोटे मोटे क्वेश्चंस, ये आप लोग को आज के सेशन में समझ में आ चुका है। ये सेशन काफी इंपॉर्टेंट है बिकॉज फंडामेंटल्स इसमें ज्यादा है। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करना एंड शेयर करना with all your friends and subscribe भी जरूर करना ना भूले। बट बच्चों सेकंड सेशन में जब हम लोग मिलेंगे उसके पहले ये सेशन को अच्छी तरह से देखना ना भूले। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट सेशन में, that will be the TN formula, काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बच्चों इन आवर नेक्स्ट सेशन। तब तक बच्चों do take care of yourself, love you all, thank you so much and bye.